अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मेरा नाम है वकास हैदर और आप देख रहे हैं haider tv. दोस्तों, आजकल सोशल मीडिया का दौर है और हमें हर रोज़ ही इंटरनेट पर नई नई चीज़ें देखने को मिलती रहती हैं। वैसे तो आप सब रोज़ इंस्टाग्राम, यूट्यूब और टिकटॉक पर नई नई वीडियोस देखते होंगे, लेकिन आज की इस वीडियो में मैं आपको दुनिया में मौजूद ऐसी unusual चीज़ें दिखाने जा रहा हूँ जिन्हें आज से पहले आपने कभी नहीं देखा होगा। तो शुरू करते हैं अपना काउंटडाउन। दोस्तों, आप सब जानते हैं कि आजकल फैशन का दौर है। दुनिया इस हद तक जा चुकी है कि लोग यूनिक लगने के लिए कुछ भी करने के लिए तैयार हो जाते हैं। वैसे तो आप सबने बहुत से लेटेस्ट फैशंस देखे होंगे, लेकिन क्या आपको पता है कि अब फेस मेकअप के साथ साथ लिप्स पर भी आर्ट किया जाता है? वेल, ये जो unusual लिपस्टिक डिजाइन्स आप देख रहे हैं, इन्हें लिप आर्टिस्ट क्रिएट करते हैं। पहले तो लिप्स पर सिर्फ सुर्खी ही लगाई जाती थी, लेकिन अब तो आप लिप्स पर कुछ भी ड्रॉ करवा सकते हैं। प्रॉब्लम सिर्फ ये है कि इस unusual लिपस्टिक को लगाने के बाद औरतों को अपना मुंह बंद रखना पड़ेगा, क्योंकि अगर इन्होंने ज्यादा टर-टर की तो ये डिजाइन खराब हो जाएगा। एनीवे, जो भी हो, ये आर्ट वाकई में यूजलेस है। दोस्तों, आंखें अल्लाह ताला की एक बहुत बड़ी नेमत है। अगर आंखों के कलर्स की बात की जाए तो दुनिया में बहुत से ऐसे लोग हैं जिनकी आंखों का रंग बहुत ही खूबसूरत होता है। आप सबने बहुत से ऐसे लोग देखे होंगे जिनकी आईज ब्लू, ग्रीन या ग्रे कलर की होती हैं, लेकिन क्या आपने कभी किसी की आंखों में पूरी गैलेक्सी घूमते हुए देखी है? वेल, ये जो यूनिक आई आप देख रहे हैं, इसे फर्स्ट ग्लांस में देखकर ऐसा लगता है जैसे इसके अंदर प्लैनेट्स और स्टार्स स्पेस में घूम रहे हैं। इवन इसमें आप पूरी गैलेक्सी देख सकते हैं। पहली नजर में तो इसे देखकर ऐसा लगता है जैसे ये वीडियो फेक है, लेकिन आप बिलीव नहीं करेंगे कि ये एक रियल इंसानी आंख है। असल में ऐसा एक बहुत ही रेयर आई कंडीशन के नतीजे में होता है जिसे एस्ट्रॉइड हेलोसिस कहा जाता है। इस कंडीशन में बंदे की आंख में छोटे-छोटे स्पॉट्स बन जाते हैं और जब बंदा आंख खोलता है तो इसे देखकर ऐसा लगता है जैसे इसमें तारों से भरे आसमान का अक्स नजर आ रहा है। सबसे हैरानगी की बात यह है कि इस कंडीशन से इंसान के विजन पर जरा भी फर्क नहीं पड़ता और इसकी नजर बिल्कुल ठीक रहती है। वेल, ये नेचुरल फिनोमिना वाकई में देखने लायक है। दोस्तों, आप में से बहुत से लोगों ने होलोग्राम टेक्नोलॉजी के बारे में सुना होगा। इसमें सिर्फ कुछ लाइट्स की मदद से हवा में किसी भी चीज़ की पिक्चर या वीडियो बनाई जा सकती है, लेकिन अभी ये टेक्नोलॉजी इतने एक्सट्रीम लेवल तक पहुंच गई है कि आप और मैं इसे इमेजिन भी नहीं कर सकते। ये जो वीडियो आप देख रहे हैं, इसमें एक रियल लाइफ होलोग्राम क्रिएट किया गया। पहली नजर में तो इसे देखकर ऐसा लगता था जैसे आसमान में कोई पोर्टल या ब्लैक होल ओपन हो गया है जिसके अंदर से एलियन निकल रहे हैं, लेकिन असल में ये सिर्फ लाइट्स का कमाल था। ये होलोग्राम इतना रियलिस्टिक था कि इसे देखकर कोई सोच भी नहीं सकता कि ये सब कुछ फेक है। ये टेक्नोलॉजी वाकई में नेक्स्ट लेवल है। दोस्तों, इस बात में कोई शक नहीं है कि बारिश अल्लाह ताला की रहमत है। अगर किसी इलाके में ज़्यादा अरसे तक बारिश ना हो तो वहाँ फसलें ख़राब हो जाती हैं, लेकिन अगर किसी जगह बारिशें ज़्यादा भी हों तो हालात काफ़ी ख़राब हो जाते हैं और सैलाब आने का ख़तरा होता है। लेकिन क्या आपको पता है कि दुनिया में एक ऐसी मशीन भी बनाई गई है जो बारिश को होने से रोक सकती है? वेल, सुनने में तो ये बात इम्पॉसिबल लगती है, भला कोई मशीन बारिश को कैसे रोक सकती है? लेकिन ये जो सिंपल सी डिवाइस आप देख रहे हैं, ये असल में बारिश को रोकने वाली दुनिया की सबसे जदीद तरीन मशीन है। इसे एंटी हेल कैनन कहा जाता है। अगर किसी एरिया में बारिश को रोकना हो तो इस कैनन को उस जगह पर फिक्स कर दिया जाता है। इसके अंदर से हर तीन चार सेकंड के बाद साउंड वेव्स निकलती हैं जो इतनी शदीद तेज होती हैं कि इससे बादल इधर उधर बिखर जाते हैं और इस तरह उस जगह पर बारिश नहीं होती। इस मशीन को बनाने का असल मकसद ये था कि फसलों को गैर ज़रूरी बारिशों से बचाया जा सके। एनीवे जो भी हो, ये एंटी रेन डिवाइस वाकई ही में अनबिलीवेबल है। दोस्तों, आप सबने ये बात तो सुनी होगी कि अरब ममालिक में तेल के कुएं होते हैं। वेल, ये बात तो हम सब जानते हैं कि इन कुओं से क्रूड ऑयल निकलता है जिसे बाद में रिफाइन करके पेट्रोल और डीजल वगैरह बनाया जाता है। लेकिन क्या आपको पता है कि ये कुएं काम कैसे करते हैं? वेल, ये जो वीडियो आप देख रहे हैं इसमें एक ऑयल वेल की ड्रिलिंग होते हुए दिखाई जा रही है। असल में जब क्रूड ऑयल की ड्रिलिंग की जाती है तो वहाँ बहुत सी खतरनाक जहरीली गैसेज भी मौजूद होती हैं। जब वेल के अंदर ड्रिलिंग होती है तो ये गैसेस ऊपर की तरफ उठती हैं, लेकिन इन्हें हवा में शामिल होने से पहले ही एक फायर मशीन के जरिए आग लगा दी जाती है ताकि ये हवा को जहरीला ना कर सकें। सो इस तेल के कुएं से जब ऑयल निकाला जाता है तो अंदर से भयानक आग निकलती है। इवन अगर समुद्र के अंदर मौजूद ऑयल रिग से भी ड्रिलिंग की जाए तो उससे भी ऐसे ही आग निकलती है। वेल, ये प्रोसेस वाकई ही में बहुत खौफनाक है। दोस्तों, अगर एक मेडिकल स्टूडेंट की बात की जाए तो ह्यूमन ऑर्गन्स को स्टडी करना बहुत ही डिफिकल्ट काम होता है। इन स्टूडेंट्स को डेड बॉडी को काट कर इसके अंदरूनी हिस्सों पर प्रैक्टिकल करना होता है। लेकिन जापान में मेडिकल स्टूडेंट्स की आसानी के लिए एक नई टेक्नोलॉजी इंट्रोड्यूस करवाई गई है। ये जो वीडियो आप देख रहे हैं इसमें एक प्रोजेक्टर के जरिए इंसानी बाजू का पूरा अंदरूनी स्ट्रक्चर शो किया जाता है। पहली नजर में तो इस प्रोसेस को देखकर ऐसा लगता है जैसे इस बाजू को रियल में काट कर दिखाया गया है, लेकिन असल में ऐसा नहीं होता, बल्कि प्रोजेक्टर और एडिटिंग की मदद से स्टूडेंट को ह्यूमन आर्म की अंदरूनी साख्त समझाने के लिए एग्जैक्ट डिजिटल आर्म कटिंग हो रही है, जिससे वो रियल बॉडी को काटते बगैर ही सब कुछ लर्न कर सकता है। एनीवे जो भी हो, ये प्रोसेस वाकई ही में बहुत यूजफुल है। दोस्तों, ये जो वुडन स्ट्रक्चर आप दिख रहे हैं इन्हें फर्स्ट क्लास में देखकर समझ नहीं आती कि ये आखिर चीज़ क्या है। ऐसा लगता है जैसे छोटे छोटे कॉफन्स हैं, लेकिन आप बिलीव नहीं करेंगे कि ये कॉफन्स नहीं बल्कि बी हाइव्स हैं। इन बी हाइव्स को चाइना के सिटी शियोंग जिया में एक पहाड़ के ऊपर बनाया गया है। ये माउंटेन ज़मीन से चार हज़ार फुट की ऊंचाई पर मौजूद है और आपको जानकर हैरानगी होगी कि इस जगह पर सात सौ से भी ज़्यादा बी हाइव्स मौजूद हैं। असल में चाइना के अंदर हनी बीज काफ़ी हद तक कम हो चुकी हैं, इसलिए वहाँ के किसानों ने असली शहद हासिल करने के लिए एक पहाड़ की चोटी पर इस तरह की हाइव्स बनाए हैं ताकि ये शहद की मक्खियों को अट्रैक्ट कर सकें। हनी बीज को नेचुरल माहौल देने के लिए ये सारा स्ट्रक्चर क्रिएट किया गया है ताकि बिल्कुल असली शहद हासिल किया जा सके। मक्खियां इनके अंदर अपना शहद जमा करती हैं और बाद में किसान इन्हें अंदर से निकाल लेते हैं। लेकिन जो भी हो, ये रियली बहुत unusual है।
दोस्तों, अगर आप एक वीडियो गेम प्लेयर हैं तो आपने प्ले स्टेशन पर बहुत सी गेम्स खेली होंगी। नॉर्मल इन प्ले स्टेशन का साइज इस तरह का रखा जाता है कि इन्हें होल्ड करने में आसानी हो, लेकिन क्या आपने दुनिया का सबसे बड़ा प्ले स्टेशन सेटअप देखा है? वेल, ये जो मैसिव प्ले स्टेशन सेटअप आप देख रहे हैं इसे फर्स्ट ग्लांस में देखकर ऐसा लगता है जैसे एक डेकोरेशन पीस है, लेकिन असल में ये एक पूरा प्ले स्टेशन है। इसके सेंटर में एक एलईडी लगाई गई है, जबकि साइड्स पर गेमिंग एसेसरीज रखने की जगह मौजूद है। इसकी खास बात यह है कि ये एलईडी हर तरफ से फोल्ड हो जाती है और एसेसरीज भी आसानी से अंदर चली जाती हैं। जब आपको गेम खेलनी होती है तो आप इसे अनफोल्ड करके तमाम चीजें बाहर निकाल सकते हैं। वेल, गेमर्स के लिए इससे जबरदस्त चीज दुनिया में और कोई नहीं हो सकती। दोस्तों, हम में से शायद ही कोई ऐसा शख्स होगा जिसने बचपन में ब्लैक बोर्ड ना देखा हो। हमारी बेसिक एजुकेशन का आगाज ही ब्लैक बोर्ड से होता है। वैसे तो इन बोर्ड्स का साइज अच्छा खासा बड़ा रखा जाता था ताकि टीचर्स इस पर आसानी से राइटिंग कर सकें, लेकिन क्या आपने इतने बड़े साइज का ब्लैक बोर्ड देखा है? वेल, पहली नज़र में तो इसे देखकर समझ नहीं आती कि ये आखिर चीज़ क्या है, लेकिन असल में ये एक रोटेटिंग ब्लैक बोर्ड है जो कि चाइना के एक स्कूल में मौजूद है। इसे इतना बड़ा इसलिए बनाया गया है ताकि टीचर्स को बार बार बोर्ड रब ना करना पड़े और स्टूडेंट्स की ह्यूज तादाद आसानी से अपना क्लास वर्क समझ सके। वेल, मेरे ख्याल में तो इस पर अगर बंदा सारा दिन भी लिखता रहेगा फिर भी ये बोर्ड खत्म नहीं होगा। ये सच में बहुत unusual है। दोस्तों, दुनिया में बहुत से ऐसे कार ब्रांड्स हैं जो आए दिन कार्स के नए नए मॉडल्स लॉन्च करते हैं। इनमें छोटी और बड़ी हर तरह की गाड़ियां शामिल होती हैं, लेकिन क्या आपने दुनिया की सबसे ह्यूज कार देखी है? वेल, ये जो एसयूवी कार आप देख रहे हैं इसे चाइना की कार कंपनी ने लॉन्च किया है। इसका साइज इतना मैसिव है कि इसके सामने खड़ा बंदा भी एक बोना लगता है। जब ये कार रोड पर चलती है तो बाकी गाड़ियां तो इसके मुकाबले में खिलौने लगते हैं। पहली नजर में तो इसे देखकर यकीन ही नहीं आता कि ये गाड़ी रियल में मौजूद है और रोड पर चल भी रही है। चाइना में फिलहाल ये गाड़ी रेंट पर दी जाती है और लोग अपना शौक पूरा करने के लिए इसे रोड पर चलाते हैं। वेल, इस तरह की वियर्ड चीज चाइना के अलावा कोई नहीं बना सकता।